नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। एक बात मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को, हमारे जीवन में न, हमारी हथेली में जो करियर और धन की रेखा होती है उसका सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है, सबसे बड़ा महत्वपूर्ण स्थान वो रखती है। यहाँ पे जिस प्रकार से आपकी करियर और धन की रेखा बन रही है, ये मृत अवस्था की धन और करियर की रेखा है। ये सीधा जाके छप्पनवें वर्ष से जो है, छप्पनवें वर्ष के बाद से अपनी अच्छी स्थिति में आ रही है, उससे पहले नहीं है। लेकिन क्या उससे पहले कुछ नहीं मिलेगा? नहीं, आपको सब कुछ मिलेगा, लेकिन आपको अपनी इन रेखाओं को पुष्ट करना है। ये कैसे पुष्ट होगी? शारीरिक क्रियाओं के द्वारा और मानसिक क्रियाओं के द्वारा, ठीक है ना, और ईश्वर की पूजा करने से, लेकिन सटीक। यहाँ पे जब ये रेखा इस प्रकार से होती है, मैं अब इसका ओरिजिनल रूप आपको दिखाता हूँ, ये देखिएगा, ये ऐसे लहराती हुई जा रही है ऐसे, और एक रेखा इसमें यूं मिल रही है। जब ये लहराती हुई जाए और मृत अवस्था में हो तो भयंकर उतार चढ़ाव देती है। आर्थिक रूप से व्यक्ति को बहुत ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन काल में अस्थायित्व की प्राप्ति नहीं कर पाता है, विशेषकर धन के मामले में और करियर के मामले में। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। कभी भी व्यक्ति जो वास्तविक सुख है उसको अनुभव नहीं कर पाता, उसकी अनुभूति नहीं कर पाता है। जो जीवन की ऊर्जा, जो उसका उत्साह होना चाहिए, वो मर चुका होता है। लेकिन क्या यही रेखा है आपकी हथेली में जो सब कुछ दे रही? नहीं, कुछ और चीजें हैं जो इसको बल दे रहे हैं, लेकिन आगे के लिए शानदार चीजें भी हैं जो जीवन को आश्चर्यजनक रूप से पूरी तरह से बदल के रख लेंगे। इसके साथ देखिएगा आप, ये ऐसी स्थितियां खड़ी कर रहा है कि आपकी हृदय रेखा इस तरह से बन रही है। मानी ऐसी परिस्थितियां खड़ी करता है ये, कई बार व्यक्ति मन से ऐसे निर्णय ले लेता है जो गलत हो, जीवन को अव्यवस्थित करता हो, परेशान हो जाता है और ये धैर्य को खत्म करती है ऐसी हृदय की रेखा। दूसरा, अंगूठे में हड्डी बहुत ज्यादा उभर रही है और शुक्र का पर्वत ऐसा लग रहा है अभी बाहर निकल जाएगा। ये स्थितियां इस रेखा को बल देती है और इसका प्रभाव जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक रहता है। बयालीसवें वर्ष तक जो है ये जीवन में संघर्ष को दिखाता है, ये जीवन में धन हानि को दिखाता है। कई बार ऐसे लोगों के पैसे फंस जाते हैं, वापस नहीं लौटते। कई बार व्यक्ति जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर और क्या करता, उतावलेपन में बड़े फैसले ले लेता है जो धन हानि कराती है। ऐसे लोगों को व्यापार नहीं करना चाहिए या व्यापार बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए। ये व्यापार में नुकसान को दिखाता है। और यदि ऐसे लोग व्यापार करें भी तो पार्टनरशिप में तो कदापि जो है व्यापार नहीं करना चाहिए। खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है और खासकर जीवन में धन कमाने की जो स्थिति है बड़ी लेट आती है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से चीजें ठीक होने बैठ जाती हैं। धीरे धीरे व्यक्ति अपने स्तर पे आने बैठ जाता है, सुकून पाने बैठ जाता है और प्रोग्रेस करने बैठ जाता है। लेकिन ऐसे लोगों का बुढ़ापा बहुत शानदार गुजरता है। छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय ऐसे लोगों का कहलाता है। और यही चीजें यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है कि जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक चाहे आप कुछ भी कर ले, हल्की राहत तो मिलेगी, लेकिन पूरी तरह से राहत नहीं है। बयालीसवें वर्ष से ही चीजें यहाँ पे अच्छी दिखाई दे रही है। भाग्योदय की स्थिति बयालीसवें वर्ष से आ रही है। तब तक आपको क्या करना है, तीन चीजें करनी है। मैं शानदार भाग्य को प्रबल करने के आपकी चीजें बताऊंगा। एक तो आपको दिव्य सूर्य क्रिया करनी है। दिव्य सूर्य क्रिया करने से चीजें बेहतरीन अवस्था में आएंगी। और एक आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। और तीसरा, आपको अपने करियर में, अपने जो है धन में अगर अस्थायित्व चाहिए, लक्ष्मी की वास्तविक कृपा चाहिए जीवन में, तो इस रेखा को परिपूर्ण करने के लिए तीन महीने तक आपको एक रात्रि के समय का महालक्ष्मी का उपाय करना है। ये चीजें बस करनी है आपने और इन्हीं चीजों के दम पे आपको शानदार रिजल्ट मिलेंगे।
जीवन में जो उथल पुथल है, जो महाकष्ट है, जो जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजर रहा है, वो सब शांत हो जाएगा। लेकिन मन से करना है, ठीक है ना? एक मैं महा उपाय दूँगा, जब घोर संकट अगर इन चीजों में है तो वो महा उपाय करना है, लेकिन वो बहुत कठिन है। लेकिन मैं दूँगा, उसको समझाऊँगा, वो तो रामबाण है। जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, जब उम्मीद की किरण खत्म हो जाती, बुझ जाती है, तब वो महा उपाय काम आता है। रियल में वो कठिन तो बहुत है, लेकिन उसके जो परिणाम हैं, मेरे को उनका जो फीडबैक आया है उन परिणामों का, वो बड़ा संतोषजनक है, दिल को सुकून देता है। हमें गर्व होता है कि हमारे शास्त्रों में मानव जीवन को सुखमय बनाने के लिए, उनके कल्याण के लिए बहुत शानदार यौगिक क्रियाएँ दे रखी हैं, बहुत बुद्धि से परे की चीजें दे रखी हैं, और जीवन का जो ये स्तर है उसके आयामों में आश्चर्यजनक रूप से बदलाव हो, ऐसी चीजें दे रखी हैं, स्पष्ट रूप से कही गई हैं, जो बहुत सरल है। यही चीज मैं दूँगा। थोड़ा अपने आहार पे आपको ध्यान देना है, अपने उठने का, अपने सोने का जो समय है उसको व्यवस्थित करना है। निश्चित रूप से देखिएगा आप, आपका जीवन पूरी तरह से आश्चर्यजनक रूप से बदल जाएगा, जीवन में शानदार परिणाम सामने आएँगे। हाँ, थोड़ा जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, घुटने का दर्द है, जो है आपका जो है पीठ का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ सकती है। तो ये भी ना बढ़े, इसके लिए मैं यो, यौगिक क्रियाएँ आपको दे रहा हूँ, ठीक। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपकी केवल दो लकीरें हैं जो स्पष्ट हैं और इन्हीं का परिणाम जीवन में आपको मिलेगा। ये स्पष्ट कह रही है कि आपको स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से ही श्रेष्ठ सफलता हासिल होगी। हालाँकि जो इकतालीसवें वर्ष तक का समय है, इसमें निश्चित ही संघर्ष रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष से उठकर आप आगे चलकर हर सुख को पाएँगे, हर सुख का भोग भी करेंगे, ये निश्चित है। ये यहाँ पे यकीनन दिखाई दे रहा है। दूसरी बात ये बता रहा है कि आपकी हथेली में जो बृहस्पति का पर्वत है, ये पूरी तरह से शनि की तरफ झुका हुआ है। तो परिवार को लेके अभी कम से कम डेढ़ वर्षों तक यहाँ पे चिंताएँ दिखाई दे रही है, परेशानियाँ दिखाई दे रही है।
और खासकर संतान को लेके जो चिंताएँ हैं, दाम्पत्य जीवन को लेके जो चिंताएँ हैं, जो परेशानियाँ ये उभर रही हैं, तो अभी आप इस मामले में रिस्क न लें, कम से कम एक साल ठहर जाए और उसके बाद जो है, जो मैं यौगिक क्रियाएँ दे रहा हूँ अपने लाइफ पार्टनर को भी दें, वो भी सेम क्रियाएँ जरूर करें। केवल यौगिक क्रियाएँ, दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य योग ध्यान क्रिया वो भी करें। बाकी के उपाय आपने करने हैं, ठीक। ये दो चीज़ें वो भी अगर साथ साथ में करें तो उनका जो हार्मोनल सिस्टम है वो शानदार हो जाएगा, ठीक है ना। उनका जो पाचन तंत्र है वो भी बेहतरीन हो जाएगा और इसका लाभ आपको एक साल के बाद प्राप्त होगा। और संतान संबंधी जो कष्ट है, ठीक है ना, जो सुख से वंचित है, वो सुख आपको उसके बाद मिल जाएगा, कोई कठिनाइयां नहीं होंगी। लेकिन अभी डेढ़ वर्षों तक यहाँ पे आपका बृहस्पति बता रहा है कि परिवार को लेकर चिंताएँ, समस्याएँ आपके जीवन में बनी रहेंगी, ठीक। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए आपको जो है दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया और एक महा उपाय आपको जरूर करना है। और एक आपको जो है क्या करना है, महा उपाय कर लीजिएगा, वो इसी में सब कुछ हो जाएगा। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी इस उंगली की तरफ। निश्चित ही जीवन में धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी हैं और ईश्वर में विश्वास बना हुआ है और ये ऐसा ही रहेगा। ये उंगली भी पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी इस उंगली की तरफ, देखिएगा ये अच्छा नहीं माना जाता है। बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही जीवन में चीज़ों में सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी जीवन में करना पड़ेगा, ये स्पष्ट दिख रहा है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की चाह, नेम फेम पाने की चाह और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह बहुत ज़्यादा रहेगी। ये इससे बड़ी है, इससे छोटी है ये वाली उंगली। निश्चित ही यहाँ पे अगर देखा जाए तो व्यवहारिक रहेंगे और इस व्यवहारिक रहने के कारण जो है जीवन में कहीं ना कहीं प्रगति पाएँगे। यहाँ पे पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहने वाली है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में ये कमी को दिखा रही है। इस कमी को दूर करने के लिए यहाँ तक नाखून जरूर बढ़ाएँ, ठीक। यहाँ पे गैप दिखाई दे रहा है। जब ये गैप होता है तो बुढ़ापे में धन को लेके व्यक्ति को संघर्षों का सामना करना पड़ता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इसका एक उपाय दे रहा हूँ, बहुत सरल उपाय है, इसको जरूर करेंगे। कुछ बांधना है इसमें, ठीक है ना, वो चीज़ मैं दे रहा हूँ, क्या करना है ये बता रहा हूँ, ये जरूर करें तो आपको ये दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे बना रहेगा, ये अच्छी बात है। एक शानदार चीज़ आपकी हथेली में दिख रही है। अगर आप उस महा उपाय को और इन दो क्रियाओं को करते हैं तो देखिएगा ध्यान से, एक रेखा और दो रेखा और यहाँ पे इस प्रकार से, तो ये एक दो और तीन पोरवे शानदार बना रहा है। और इनके साथ अगर ये रेखा स्पष्ट हो जाती है, बड़ी सरल दिखती है, जो बयालीसवें वर्ष से दिखाई दे रहा है, तो ये बता रहा है ठीक बयालीसवें वर्ष में अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है आपको। ये अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की को दिखा रहा है, चाहे धन है, चाहे प्रतिष्ठा है, चाहे मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। आप बयालीसवें वर्ष के बाद निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन जब बहुत बड़ी प्रतिष्ठा पाने बैठ जाएंगे, धन जबरदस्त आने बैठ जाएगा, तो आपके अंदर ईगो प्रॉब्लम आएगी। इससे आपको संभल कर चलना है, क्योंकि धार्मिक भी बहुत ज़्यादा होंगे आप। धर्म कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान और पुण्य से संबंधित चीजों में ये योग शानदार दिखाई दे रहा है। और धन के लिए बयालीसवें वर्ष से ये योग बहुत अच्छा है। बिजनेस इत्यादि चीजों को दिखा रहा है और बिजनेस में विशेष सफलता को दिखा रहा है बयालीस के बाद से। अभी तो नुकसान दिखा रहा है, लेकिन बयालीस के बाद से शानदार और बहुत बड़ी तरक्की यहाँ पे ये दिखा रहा है। मौका नहीं चूकना चाहिए। ठीक, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये शानदार स्थिति में है, तो कहीं ना कहीं आपका जो बौद्धिक स्तर है वो शानदार है। एक विवेकवान व्यक्तित्व के धनी हैं आप। हर समय जीवन काल के लिए कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, योजनाएं बनाते रहते हैं, आगे चलकर लाभ भी होगा, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आपकी जीवन की रेखा इस प्रकार से आ रही है। परिवार के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना, बहुत केयरिंग वाला व्यक्तित्व है आपका। यहाँ पे ये स्पष्ट तरीके से मछली का चिन्ह बन रहा है।
डेढ़ सालों के बाद देखेगा इसके परिणाम भी धीरे धीरे उभरेंगे। ये भी बयालीसवें वर्ष से बता रहा है कि देखेगा बच्चों को लेके खुशियां आपको जीवन में प्राप्त होंगे, यात्राओं का लाभ मिलेगा, आपके करियर में, आपके धन में चार चांद लगेंगे। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धन और अध्यात्म में, धर्म और अध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ेगी। शानदार चीजें बता रही है ये। यहाँ पे थोड़ा गैप है, थोड़ा सा जो है मन के मालिक हो जाएंगे, स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा लगेगा। किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाएंगे, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत अच्छी तरह से निभाएंगे। मैनेजमेंट की क्षमता शानदार रहेगी और इसका लाभ होगा। लेकिन एक चीज़ से बचे, ओवर कॉन्फिडेंस से बचे, उतावलेपन से बचे, जल्दबाजी में फैसला लेने से बचे और भावनाओं में आके बहुत बड़ा निर्णय न ले। ये चीज़ें आपको नुकसान कराएंगी। और सबसे बड़ी चीज़ है करियर और धन की रेखा को सुधारें, इसके लिए उपाय दे रहा हूं। शुक्र का पर्वत अभी जो है ऐसा लग रहा है बाहर को निकलने को हो रहा है, तो इसका मतलब है कि अभी किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएं भी बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी अभाव की स्थिति बनी हुई है। लाख कोशिश करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं प्राप्त हो रहा है। विशेषकर दाम्पत्य जीवन का सुख, परिवार का सुख और कुटुंब का जो सुख मिलना चाहिए उसके आगे परिस्थितियां जन्म ले रही है और इसके कारण कहीं ना कहीं जो है संकटों और कठिनाइयों के बीच जीवन गुजर रहा है। लेकिन एक दिव्य योग ध्यान क्रिया में दे रहा हूं, इसको जरूर करेंगे तो कहीं ना कहीं लाभ होगा। इसके उलट होगा, क्या होगा? एक तो ये जो रेखाएं हैं इनका लाभ मिलेगा, अपने कार्य के प्रति जुझारूपन बढ़ेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं और कहीं ना कहीं ये क्वालिटी आपको शानदार स्थिति में लेके आएगी। दूसरा, ये सामान्य हो जाएगा, मानी ये चीज बढ़ जाएगी तो इसका असर फायदेमंद होगा। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें उभरेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान बढ़ जाएगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हो या नई प्रकार की मार्केट में चीज़ें हों।
भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण बढ़ेगा, चाहे लग्जरी लाइफ हो या अल्ट्रा लग्जरी लाइफ हो, और इसके लिए आप कहीं ना कहीं मेहनत भी करेंगे, उस दिशा में जाएंगे और उसके कारण यश की प्राप्ति होगी। ये चकाचौंध आपको रहे रखेगा और ग्लैमर आपको देगा। निश्चित तौर पे आगे चलकर शुक्र के अच्छे प्रभाव देखने को मिलेंगे। निम्न मंगल, निम्न मंगल में कहीं ना कहीं जो है अभी थोड़ी कमी है, तो कई बार ये जो है आपका जो मनोबल है उसको तोड़ने का कोशिश करता है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए मैं दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इसमें मंगल का उपाय है, जरूर करेंगे तो लाभ होगा। आपका बृहस्पति तो ठीक है, लेकिन शनि की तरफ पूरी तरह से झुका हुआ है। अभी कम से कम डेढ़ सालों तक परिवार को लेके चिंताएं रखेगा या परिस्थितियां सामने लाएगा। तो इस एक साल तक आपको कहीं ना कहीं बड़ी सावधानी से चलना है। उसके बाद जहां सांसारिक सुख बहुत अच्छा मिलेगा, वहीं पारिवारिक सुख शानदार स्थिति का आपको मिलेगा और मनवांछित फल की पूर्ति होगी। शनि की स्थिति देखिए, अभी बेवजह की चिंताएं दे रहा है या ऐसी वजहें खड़ी कर रहा है जो आपको हमेशा तनाव में रखे, ठीक है ना। और सुबह उठने में भी आलस्य की प्राप्ति करवा रहा है। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, आपको अच्छा लाभ होगा। यहाँ पे आपका सूर्य कहीं ना कहीं थोड़ा दबा हुआ दिखाई दे रहा है। जो प्रयास आप कर रहे हैं, आप उन प्रयासों में पूरी तरह से सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो आप मेहनत करते हैं, जो आप परिश्रम करते हैं, उसका जो श्रेय मिलना चाहिए, जो क्रेडिट मिलना चाहिए, वो पूरी तरह से आपको नहीं मिल पा रहा है। जो योग्यता आपके अंदर है, जो क्वालिटी आपके अंदर है, उस तरह से अभी चीज़ें उभर कर नहीं रही है, निखर के नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। दूसरी बात है, देखिएगा, जब सूर्य कहीं ना कहीं जो है हल्का भी पावर नहीं दे रहा होता है और विशेषकर करियर और धन की रेखा जो है सपोर्ट नहीं कर रही होती है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में न तो वो विस्तार पाता है, न उसको फैलाव मिलता है, न नाम और यश वो प्राप्त करता है, न वो ब्रांड बनकर उभरता है, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसी स्थिति में जब ये इस प्रकार से हो और सूर्य इस प्रकार से हो और शुक्र उसमें जो है नेगेटिव प्रभाव डाल रहा हो, व्यक्ति अगर ऐसे में नौकरी कर रहा हो तो नौकरी में वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। कई बार तो नौकरी भी भयंकर उतार चढ़ाव से जूझती है। कई बार तो जीवन में अस्थिरता इतनी हावी हो जाती है कि व्यक्ति जो है फिर क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, अपने जीवन को खतरे में डालने की भी सोचता है, आत्महत्या करने के विचार उसके अंदर आने बैठ जाते हैं। इस प्रकार का सिचुएशन ये देता है। आखिर ये सब परिस्थितियाँ हो कैसी रही है? इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपकी जो जीवनचर्या है वो एक बैलेंस अवस्था में नहीं है और उसके बैलेंस न होने के कारण आपका जीवन अस्थिर हो गया है और तमाम आयामों पे इसका प्रभाव पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आपका मानसिक या जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपकी जीवन की जो वास्तविक खुशियां हैं, जीवन का जो उत्साह है, जीवन की जो ऊर्जा है, वो आपसे दूर होती जा रही है और इसकी चिंताएं आपको करनी पड़ती है। देखिएगा, मैं आपको बहुत सुंदर और पावरफुल उपाय दे रहा हूं, दिव्य सूर्य क्रिया। प्रॉपर तरीके से करिएगा, उसी विधि से करिएगा जो दिया हुआ है। ऑडियो को ध्यान से सुनिएगा, निश्चित ही आप देखेंगे धीरे-धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं, इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएँगे और धीरे-धीरे उसका प्रभाव आपके जीवन पर शानदार पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, चाहे उसकी ऊर्जा हो, इसकी आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। और जो ये इस प्रकार से बन रहा है ना त्रिकोण, इसका जबरदस्त लाभ जीवन में होगा। लेकिन इसके बारे में हम जब ये बन जाएगा तब बताएंगे, बयालीसवें वर्ष के बाद। छोटा काम भी करेंगे ना, नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। दूसरी बात अगर कहें तो वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहने वाली है, तन की सुंदरता भी अच्छी रहेगी और बयालीसवें के बाद लग्जरी जीवन भी स्पष्ट रूप से ये दिखा रहा है। यहाँ पे ऊपरी मंगल बता रहा है कि पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा जीवन में और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, बहुत ज़्यादा सफल होंगे आप। जितनी ज़्यादा कठिनाइयों में है ना, उससे दुगना और उससे बड़ी अचानक बहुत बड़ी तरक्की जिसे कहते हैं वो जीवन में मिलने वाली है। अभी चंद्रमा भी आपका अनबैलेंस है, तो मानसिक रूप से ही गड़बड़ रहती है।
ठीक है ना। मानसिक परेशानी से कई बार आप ग्रसित रहते हैं, कई बार भावुकता बहुत ज़्यादा आ जाती है, आप इमोशनली परेशान हो जाते हैं और कहीं ना कहीं आपका मन भी अच्छा नहीं रहता है, व्याकुल हो जाता है, भटक जाता है, ठीक है ना, स्थिर नहीं रहता है, ठीक है ना, कार्यों पे नहीं लगता है। कोई कार्य कर रहे हैं लेकिन मन दूसरी जगह रहता है, मन जंजालों में खोया रहता है, कोई अदृश्य सा डर मन के अंदर बना हुआ रहता है और मन ठीक नहीं होने के कारण जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उस पर धीरे धीरे फर्क पड़ रहा है। आगे चलकर ये पेट की दिक्कतें दे सकता है, थोड़ा सा आपको ख्याल रखना है। ये ज़्यादा खराब हो जाता है तो कई बार नींद आने की दिक्कतें आने बैठ जाती है, नींद आने में। तो इसके लिए आपको जो है एक उपाय दे रहा हूँ, जरूर करिएगा। अब देखिएगा, मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में वास्तव में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, जरूर करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।